Welcome back, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल के AMU CLASS में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, AMU CLASS रोजाना शाम सात बजे बाल विकास मनोविज्ञान मैराथन क्लास आपको देता है, रोजाना शाम सात बजे। तो आज की मैराथन क्लास का भाग नौ यानी नौवां पार्ट आज का बाल विकास मनोविज्ञान की मैराथन क्लास की अपने चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचा रहा हूं। और इसमें बाल विकास मनोविज्ञान के एक से एक बैक टू बैक पंद्रह क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो CTET में जो है पूछे जा सकने की पूरी पूरी उम्मीद है। और इसमें कुछ ऐसे क्वेश्चन भी हैं जो CTET में जो है पूछे भी गए हैं, उनको भी मैंने इसमें शामिल किया है। तो आइए इकतीस जनवरी के मैराथन को आपको अगर पार करना है सुपर टेट में जाने के लिए तो इस मैराथन की क्लास को अटेंड करना पड़ेगा आपको। तो आइए शुरू करने से पहले मैं आपसे यही कहूँगा कि अगर आप वीडियो पर पहली बार हैं और पहली मर्तबा आप मेरे इस चैनल को देख रहे हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, तो पूरा वीडियो देखिएगा मित्रों। और देखने के बाद अगर आपको लगता है कि क्वेश्चन बेहतरीन है हमारे इस CTET के आगामी परीक्षा के लिए और भी फ्यूचर के लिए, तो फटाफट जुड़ के चैनल को subscribe करिएगा, बेल आइकन दबाइएगा ताकि आगे का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आइए बाल विकास मनोविज्ञान मैराथन क्लास का आज भाग नौ और उसका पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। देखते हैं पहला क्वेश्चन हमारा क्या पूछ रहा है आज का। आज का हमारा पहला क्वेश्चन का पूछना है कि बुद्धिमत्ता के निम्नलिखित तीन पहलुओं को छोड़कर स्टर्नबर्ग के त्रिआयामी सिद्धांत द्वारा निपटा जाता है। पहला क्वेश्चन पूछ रहा है कि बुद्धिमत्ता के निम्नलिखित तीन पहलुओं को छोड़कर, यानी बुद्धिमत्ता के जो तीन पहलू है उनको छोड़कर स्टर्नबर्ग के त्रिआयामी सिद्धांत, यानी स्टर्नबर्ग ने जो त्रिआयामी सिद्धांत दिया द्वारा निपटा जाता है, इनमें से किससे? इटालियन से, सामाजिक से, अनुभवात्मक से या प्रासंगिक से। क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर कमेंट बॉक्स में भी डालिएगा। पहली बार हैं तो जुड़ जाइए, और पहली बार अगर CTET दे रहे हैं तब तो आपको एकदम जुड़ जाना चाहिए। शाम सात बजे आज की क्लास शाम सात बजे आपकी शुरू हो चुकी है और ये वीडियो आपको शाम सात बजे मिल रहा है, तो फटाफट जुड़ जाइए। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, वहाँ पे आपको जो है PDF मिलेगा मेरे टेलीग्राम पे जब ज्वाइन हो जाइएगा तो। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों बी, सामाजिक। क्या हो जाएगा? सामाजिक। बुद्धिमत्ता के निम्नलिखित तीन पहलुओं को छोड़कर स्टर्नबर्ग के त्रिआयामी सिद्धांत द्वारा निपटा जा सकता है, वो है सामाजिक। ठीक है, बढ़िए क्वेश्चन नंबर दो की तरफ और देखिए क्वेश्चन नंबर दो हमारा क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर दो क्या हमारे पूछना है मित्रों कि हावर्ड गार्डनर के कई सिद्धांतों का सिद्धांत जोड़ देता है। हावर्ड गार्डनर ने जो है बहुबुद्धि सिद्धांत को दिया। तो बहुबुद्धि सिद्धांत को ही इन्होंने कई लिख दिया है, कई मतलब बहु बहु, बहुत अधिक, ठीक है। तो हावर्ड के कई सिद्धांतों का सिद्धांत जोड़ देता है किस पे? सामान्य बुद्धि पे, स्कूल में आवश्यक सामान्य क्षमताएं पे, सी प्रत्येक व्यक्ति की अद्वितीय क्षमताएं पे, और डी छात्रों के कंडीशनिंग कौशल पे। हावर्ड गार्डनर के कई सिद्धांतों का सिद्धांत जोड़ देता है इन चारों में से किस पे? यही हमारा क्वेश्चन नंबर दो का पूछना है। तो मित्रों फटाफट कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करिए, लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों में, ताकि वो भी जुड़ जाए आपके अपने चैनल AMU CLASSES से। मित्रों AMU CLASSES रोजाना शाम सात बजे आपको दे रहा है बाल विकास मनोविज्ञान मैराथन क्लास इकतीस जनवरी के होने वाले CTET के एग्जाम को देखते हुए। तो क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर हो जाएगा सी, प्रत्येक व्यक्ति की अद्वितीय क्षमताएं। हावर्ड गार्डनर के कई हावर्ड गार्डनर के कई सिद्धांतों का सिद्धांत इस बात पे जोर देता है कि प्रत्येक व्यक्ति की अद्वितीय क्षमताएं होती हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर तीन हमारा क्या पूछ रहा है? क्वेश्चन नंबर तीन के हमारे पूछना है कि ध्वनि T H, P H, C H क्या है? इन चारों में से क्या है? ध्वनि टी एच निकालना, पी एच निकालना, सी एच निकालना, यानी इस प्रकार की जो ध्वनि निकलती है उसको क्या कहते हैं? मोरफेमस, ग्रेफेमस, लेकमेसे या फोनिमस, क्या है इन चारों में से? क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर कि ध्वनि T H, P H, C H ये ध्वनियां इन चारों में से किस नाम से जानी जाती हैं? यही हमारा क्वेश्चन नंबर तीन का पूछना है। CTET इसी तरह के क्वेश्चन पूछता है और इसी तरह के क्वेश्चन हमेशा पूछेगा। ये क्वेश्चन पूछा चुका है 2013 में, CTET 2013 में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसलिए मैंने आपसे पहले ही बता दिया था शुरू में ही कि कुछ क्वेश्चन इसमें जो है मैं CTET का उठाया हूं जो पहले भी पूछा जा चुका है। तो क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर कमेंट्स बॉक्स में डालिए क्या होगा। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर। तो क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों डी, फोनिम्स। फोनिम्स ध्वनि टी एच, पी एच और सी एच का मतलब है कि क्या है? फोनिम्स है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार देखिएगा, क्वेश्चन नंबर चार हमारा क्या पूछना है। क्वेश्चन नंबर चार के हमारे पूछना है मित्रों, और छोटा कर दीजिए थोड़ा दिखाई देगा आपको जी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है क्लास में जेंडर स्टीरियोटाइपिंग के बच्चे के लिए टीचर चाहिए। क्लास में जेंडर स्टीरियोटाइपिंग से बचने के लिए, ठीक है, जेंडर स्टीरियोटाइपिंग से बचने के लिए टीचर को चाहिए क्या करना चाहिए? लड़कों और लड़कियों दोनों को गैर पारंपरिक भूमिकाओं में रखने की कोशिश करते हैं। बी, अच्छी लड़की या अच्छा लड़का कहकर छात्रों के अच्छे काम की सराहना करें। सी, लड़की को कुश्ती में हिस्सा लेने में हतोत्साहित करना। और डी, लड़कों को जोखिम उठाने और बोल्ड होने के लिए प्रोत्साहित करें। तो क्या होगा क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर की क्लास में जेंडर स्टीरियोटाइपिंग से बचाने के लिए एक टीचर को इन चारों में से क्या करना चाहिए? क्वेश्चन नंबर चार का हमारे यही पूछना है।
तो बताइए क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर क्या हो जाएगा मित्रों। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर हो जाएगा ए, लड़कों लड़कियों दोनों को गैर पारंपरिक भूमिकाओं में रखने की कोशिश करते हैं। एक टीचर हैं अगर, तो आप लड़के और लड़कियों दोनों को गैर पारंपरिक भूमिकाओं में रखने की कोशिश करते हैं। किससे बचने के लिए? जेंडर स्टीरियोटाइपिंग से बचने के लिए। क्वेश्चन नंबर पाँच, क्वेश्चन नंबर पाँच देखिएगा पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर पाँच पूछ रहा है हमारा, स्कूलों को व्यक्तिगत अंतर को पूरा करना चाहिए। स्कूलों, स्कूल जो है उनको व्यक्तिगत अंतर को पूरा करने के लिए इन चारों में से क्या करना चाहिए? पहला ए कह रहा है व्यक्तिगत छात्रों के बीच अंतर को कम, बी कह रहा है छात्रों की योग्यता और प्रदर्शन भी, सी कह रहा है एक समझना है कि विद्यार्थी सीखने में सक्षम या असमर्थ क्यों है, और डी व्यक्तिगत छात्रों को विशिष्ट महसूस कराएं। ठीक है, तो स्कूल को व्यक्तिगत अंतर को पूरा करना चाहिए इन चारों में से क्यों? तो क्वेश्चन नंबर पांच का हमारे यही पूछना है। तो फटाफट कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स डालिए कि क्या होगा इसका आंसर अपने मन से भी, और मैं आपको आंसर देता भी जा रहा हूं। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पांच का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर पांच का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों हमारा C is the right answer. यह समझना कि विद्यार्थी सीखने में सक्षम या असमर्थ क्यों है, यही व्यक्तिगत अंतर को पूरा करना स्कूल के लिए चाहिए कि ये हमको समझना है कि एक विद्यार्थी जो है वो सीखने में सक्षम या असमर्थ क्यों है आखिर। ठीक है, आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और हमारा अगला क्वेश्चन पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर छह। देखिएगा मित्रों, थोड़ा और छोटा कर लीजिए, पूरा विकल्प दिखाई देगा आपको। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन को। क्वेश्चन कह रहा है छात्रों में व्यक्तिगत अंतर को संबोधित करने के लिए एक स्कूल किस तरह का समर्थन प्रदान कर सकता है। छात्रों के अंदर व्यक्तिगत अंतर को यानी व्यक्तिगत अंतर जो है उसको संबोधित करने के लिए एक स्कूल किस तरह का समर्थन प्रदान कर सकता है इन चारों में से। ए, बाल केंद्रित पाठ्यक्रम का पालन करें और छात्रों को सीखने के कई अवसर प्रदान करें। बी कह रहा है छात्रों में व्यक्तिगत अंतर को दूर करने के लिए हर संभव उपाय लागू करना। सी कह रहा है विशेष स्कूलों में धीमी गति से सीखने वालों को देखें। और डी कह रहा है सभी छात्रों के लिए समान स्तर के पाठ्यक्रम का पालन करें। तो क्वेश्चन नंबर छह का राइट आंसर कमेंट्स बॉक्स में डालिए। मित्रों, जैसा कि आप जानते हैं CTET के मैराथन क्लास चल रहे हैं AMU CLASS की तरफ से रोजाना शाम सात बजे, यानी सात बजे आपकी क्लास शुरू हो जाती है। सात बजे आपको ये वीडियो मिल जाता है रोजाना CTET जो इकतीस जनवरी को होने वाला है, और इस इकतीस जनवरी को होने वाला है। तो अगर आपको जाना है अगले सुपर टेट में, अगर आपको जाना है मित्रों सुपर टेट में, तो आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा पहले CTET या UP TET. अगर इन दोनों में से एक क्वालिफाई करेंगे तभी आप सुपर टेट में जाएंगे, वरना आप पछताएंगे। और पछताना ना पड़े इसके लिए आपको AMU CLASS ज्वाइन करिए। आपके मैराथन क्लास आपको दिलाएगा 20 प्लस बाल विकास मनोविज्ञान में मेरी गारंटी। तो क्वेश्चन नंबर छह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर छह का राइट आंसर हो जाएगा ए, बाल केंद्रित पाठ्यक्रम का पालन करें और छात्रों को सीखने के कई अवसर प्रदान करें। ठीक है, यानी बाल केंद्रित यानी छात्र केंद्रित पाठ्यक्रम का पालन करना है हमको, अपना नहीं करना है, और छात्रों को सीखने के कई अवसर प्रदान देने हैं ताकि वो सीख सके। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और देखिएगा क्वेश्चन नंबर सात हमारा क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर सात हमारा पूछ रहा है मित्रों, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन पर जोर दिया गया। सतत एवं व्यापक व्यापक मूल्यांकन पर क्यों जोर दिया गया? ए, सीखने को सुनिश्चित करने के लिए व्यापक पैमाने का निरंतर परीक्षण इसलिए दिया गया। बी, सीखने को किस प्रकार मनाया, रिकॉर्ड किया जा सकता है और बेहतर बनाया जा सकता है इसलिए दिया गया उस पर जोर। या सी कह रहा है शिक्षण के साथ परीक्षणों को ठीक ठीक ट्यूनिंग इसलिए दिया गया। या डी, बोर्ड परीक्षा के अतिरेक के लिए सतत एवं व्यापक मूल्यांकन पर जोर दिया गया। तो क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर बताइए, सतत और व्यापक मूल्यांकन इस पर क्यों जोर दिया गया? इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा? क्यों इन दोनों चीजों पर जोर दिया गया सतत और व्यापक मूल्यांकन पर? तो क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों बी, सीखने के को किस प्रकार मनाया जाए, किस प्रकार रिकॉर्ड किया जाए और किस प्रकार बेहतर बनाया जा सकता है, इसलिए सतत और व्यापक मूल्यांकन पर जोर दिया गया कि सीखने को किस प्रकार मनाया, रिकॉर्ड किया और बेहतर बनाया जा सके। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ बढ़िए। क्वेश्चन नंबर आठ देखिएगा हमारा क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर आठ के हमारे पूछ रहा है मित्रों कि स्कूल आधारित मूल्यांकन, यानी स्कूल पर आधारित जो मूल्यांकन हम करते हैं उस मूल्यांकन का मायने क्या है? बोर्ड ऑफ एजुकेशन की जवाबदेही को पतला करता है। बी, यूनिवर्सल नेशनल स्टैंडर्ड हासिल करने वाले हिंडन। सी, निदान के माध्यम से सभी छात्रों को अधिक जानने में मदद करता है। या डी, छात्रों और शिक्षकों को गैर कानूनी और आकस्मिक बनाता है। स्कूल आधारित जो हम मूल्यांकन करते हैं, एक शिक्षक के रूप में बच्चों का जो मूल्यांकन स्कूल आधारित करते हैं वो इन चारों में से क्या करता है, यही क्वेश्चन हमारा आठ का पूछना है। तो फटाफट क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर बताइए कमेंट्स बॉक्स में, अपने मन से भी बताइए मित्रों, और मैं जब आप जवाब दूंगा तो उसमें देखिए कि आप लोग कितना तैयारी कर चुके हैं, क्योंकि आप तैयारी कर ही रहे हैं। और अगर इस मैराथन क्लास को आप आखिरी में देख लेते हैं तो आपके लिए जो है रामबाण साबित होगा 20 प्लस के लिए। जो 20 प्लस आपका आने वाला है, समझ लीजिए ये मैराथन क्लास की ही then होगी CTET में, क्योंकि CTET का क्वेश्चन सबके मान का नहीं, ये समझना मैं कह रहा हूँ क्योंकि मैंने फेस किया है। जो पहली बार है उसको तो बहुत ध्यान से पढ़ना चाहिए, मैं यही कहूँगा। तो क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों सी, निदान के माध्यम से सभी छात्रों को अधिक जानने में मदद करता है। स्कूली आधारित मूल्यांकन जो है वो निदान के माध्यम से सभी छात्रों को अधिक जानने में मदद करता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नौ देखिएगा, क्वेश्चन नंबर नौ हमारा क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर नौ का हमारे पूछना है कि सीखने के लिए तत्परता को संदर्भित करता है, यानी सीखने की तत्परता का ये सिद्धांत जो है वो इन चारों में से किसको दिखाता है? छात्रों की सामान्य क्षमता स्तर को, बी सीखने की निरंतरता में छात्रों के संज्ञानात्मक स्तर को प्रस्तुत करता है, सी सीखने की क्रिया का संतोषजनक स्वरूप है, या डी थॉर्नडाइक का नियम कानून है ये सीखने की तत्परता। तो सीखने की तत्परता को संदर्भित करता है इन क्वेश्चन नंबर नौ में से ए बी सी या डी में से कौन सा आंसर राइट होगा। तो मित्रों पहली बार है अगर CTET में तो फटाफट जुड़ जाइए। बाल विकास मनोविज्ञान मैराथन क्लास के आठ भाग दिए जा चुके हैं, ये नौवां भाग है आपका, और रोजाना शाम सात बजे ये वीडियो आपको मिल जाते हैं बाल विकास मनोविज्ञान मैराथन क्लास के AMU CLASSES के माध्यम से। तो जुड़ जाइए, लाभ लीजिए और जाइए सुपर टेट में बनिए टीचर, ये हमारा आशीर्वाद है आपका। तो सीखने के लिए तत्परता को संदर्भित करता है। क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर हो जाएगा बी, सीखने को निरंतर, सीखने की निरंतरता में छात्रों के संज्ञानात्मक स्तर को प्रस्तुत करता है। सीखने का जो तत्परता है उसका मायने ये हुआ कि सीखने की निरंतरता में जो है छात्रों के संज्ञानात्मक स्तर को ये प्रस्तुत करता है। ठीक है, आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। देखिएगा क्वेश्चन नंबर दस हमारा क्या पूछ रहा है। मित्रों क्वेश्चन नंबर दस हमारा पूछ रहा है कि एक शिक्षक के पास उसकी कक्षा में कुछ शारीरिक रूप से अक्षम बच्चे हैं, निम्नलिखित में से कौन सा उसके लिए उपयुक्त होगा। यानी एक शिक्षक के पास, यानी एक शिक्षक जो है वो टीचर है एक स्कूल में, उसके कक्षा में जो है कुछ शारीरिक अक्षम बच्चे हैं। अक्षम बच्चे आपको मैंने पहले ही बता चुका है, यानी मानसिक से लेके शारीरिक से लेके इस तरह के विकलांग टाइप के बच्चे हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सा उसके लिए उपयुक्त होगा इन चारों में से? ऑप्शन ए, व्हील चेयर से बंधे बच्चे हाल में जाने से पहले साथियों की मदद ले सकते हैं। बी, शारीरिक रूप से अक्षम बच्चे कक्षा में एक वैकल्पिक गतिविधि कर सकते हैं। सी, मोहन आप खेलने के मैदान में जाने के लिए अपनी बैसाखी का उपयोग क्यों नहीं करते? और डी, पोलियो पीड़ित बच्चे अब एक गीत प्रस्तुत करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर दस का हमारे ये पूछना है मित्रों कि एक शिक्षक के रूप में अगर आपके कक्षा में कुछ शारीरिक अक्षम वाले बच्चे हैं तो इन चारों में से आप कौन सा उपयुक्त करेंगे उपाय। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर दस को आप समझ गए होंगे क्या कहना चाहता है। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर क्या है। तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर है मित्रों सी, मोहन आप खेल के मैदान में जाने के लिए अपनी बैसाखी का उपयोग कोई नहीं करते। क्यों नहीं करते? यानी हमको अगर शारीरिक अक्षम का बच्चा है तो हम उसको किस तरह से पेश करेंगे कि मोहन जो आपकी प्रॉब्लम है पैर की, तो आप बैसाखी उठा के क्यों नहीं खेल के मैदान में जाने की कोशिश करते हैं। इस तरह का हमको भाव देना है, ना कि ऐसा करना है कि उसे लगे कि उसको कुछ प्रॉब्लम है, यानी कुछ गिल्टी फील हो। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिएगा, क्वेश्चन नंबर ग्यारह हमारा क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का हमारे पूछ रहा है मित्रों, निम्नलिखित में से यानी निम्नलिखित को छोड़कर सभी के कारण सीखने की अक्षमता हो सकती है। इनमें से एक को छोड़कर बाकी सभी जो है सीखने की अक्षमता हो सकता है, ये पूछा है। सेरेब्रल शिथिलता, भावनात्मक गड़बड़ी, व्यवहार में गड़बड़ी, सांस्कृतिक कारक। निम्नलिखित को छोड़कर सभी के कारण सीखने की अक्षमता हो सकती है। एक को छोड़कर बाकी सभी जो है सीखने की अक्षमता हो सकती है इन चारों में से। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का हमारे यही पूछना है। तो मित्रों फटाफट जुड़ जाइए। पहली बार अगर सीटेट के एग्जाम में एंट्री कर रहे हैं तो मैं कहूंगा कि आपको ये मैराथन क्लास रोजाना देखना चाहिए। अगर आपने नहीं किया ऐसा तो आप जब जाएंगे तो ये 20 प्लस जो है आपके 5 से 10 के बीच में रह जाएगा और तब आपको समझ में आएगा कि CTET आसान नहीं होता UP TET से। तो आइए क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा डी, सांस्कृतिक कारक। निम्नलिखित को छोड़कर सभी जो है ये चारों जो है सीखने की क्षमता हो सकते हैं, यानी इसको छोड़कर, सांस्कृतिक कारक छोड़कर सभी कारण सीखने की क्षमता हो सकते हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह देखिएगा, मैंने आपसे पहले भी बता चुका हूं कि पूर्व लिंग पूर्वाग्रह से, समावेशी शिक्षा से और एक जो है विकलांगता से, इस तरह के तीन ये ओपन क्वेश्चन तो फटाफट जो है CTET पूछता है। तो ये है समावेशी शिक्षा से क्वेश्चन। एक समावेशी स्कूल क्या करता है, क्या दर्शाता है? अपनी क्षमता के बावजूद सभी छात्रों के सीखने के परिणामों को बेहतर बनाने के लिए प्रतिबद्ध है। बी कह रहा है छात्रों के बीच अंतर करता है और विशेष रूप से विकलांग बच्चों के लिए कम चुनौतीपूर्ण उपलब्धि लक्ष्य निर्धारित करता है। सी कह रहा है विशेष रूप से विकलांग छात्रों के सीखने के परिणामों में सुधार करने के लिए विशेष रूप से प्रतिबद्ध है। या डी कह रहा है अपनी विकलांगता के अनुसार छात्रों के सीखने के समय को तय करता है। एक समावेशी शिक्षा इन चारों में से क्या करता है, यही पूछा है। तो मैंने आपको इसके पहले भी वीडियो जब आपने मेरा देखा होगा तो मैंने आपको बताया होगा कि समावेशी शिक्षा वो शिक्षा होता है जिसमें वंचित वर्ग, विकलांग, मानसिक विकलांग, शारीरिक विकलांग से लेकर सामान्य बच्चे जो सभी एक ही प्लेटफॉर्म पे आते हों उनको कहते हैं मोटा मोटी समझ लीजिएगा समावेशी शिक्षा। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर हो जाएगा ए, यानी मित्रों हमारे क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? A is the right answer. अपनी क्षमता के बावजूद सभी छात्रों को सीखने के परिणामों को बेहतर बनाने के लिए प्रतिबद्ध है समावेशी शिक्षा। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और देखिएगा हमारा क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कह रहा है। तो क्वेश्चन नंबर तेरह मित्रों हमारा पूछ रहा है कि प्रतिभाशाली छात्र, प्रतिभाशाली छात्र इनमें से किन को कहा जाएगा? ए, स्कूल द्वारा आमतौर पर प्रदान किए गए समर्थन की आवश्यकता नहीं है प्रतिभाशाली छात्र को। बी, बिना शिक्षक के अपनी पढ़ाई का प्रबंधन कर सकते हैं प्रतिभाशाली छात्र। सी, अन्य छात्रों के लिए अच्छे मॉडल हो सकते हैं, यानी अन्य छात्रों के लिए एक मॉडल बन सकते हैं, उनकी तरह हमको भी बनना है, ये कहने का मतलब है सी का। और डी, अक्षम नहीं हो सकता। यानी प्रतिभाशाली छात्र इन चारों में से किस कैटेगरी में आते हैं? क्वेश्चन नंबर तेरह का हमारे यही पूछना है। तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट डालिए, लाइक करिए, शेयर करिए मित्रों। अगर पहली बार मेरे चैनल पे हैं और वीडियो आप पूरा अटेम्प्ट कर रहे हैं तो आप गारंटी लीजिए हमसे, CTET में 20 प्लस बाल विकास मनोविज्ञान आपका है, मैं गारंटी देता हूं, AMU क्लास गारंटी देता है। अगर आपने मेरा पूरा वीडियो देखा तो। ये नौवां भाग है मैराथन क्लास का, अगर आपने पूरा देखा तो ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर हो जाएगा ए, स्कूल द्वारा आमतौर पर प्रदान किए गए समर्थन की आवश्यकता नहीं है। यानी प्रतिभाशाली छात्र को स्कूल द्वारा आमतौर पर प्रदान किए गए समर्थन या सपोर्ट की उसको जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए। क्वेश्चन नंबर चौदह हमारा क्या पूछ रहा है? उपहार के कारण क्या है इन चारों में से? अनुवांशिक मेकअप, पर्यावरणीय प्रेरणा, सी एक और दो दोनों का संयोजन यानी ए और बी दोनों सही कह रहा है, या डी मनोसामाजिक कारक। उपहार के कारण इन चारों में से क्या है? क्वेश्चन नंबर चौदह का यही पूछना है। उपहार के कारण इन चारों में से क्या है मित्रों? मित्रों AMU क्लास रोजाना आपको दे रहा है बाल विकास मनोविज्ञान के बीस यानी पंद्रह में से पंद्रह क्वेश्चन जो मैं आपके मैराथन में देगा। अगर इस पंद्रह में से आप दस भी हर रोज तैयार फिट है आपका, तो ये आप खुद सोच लीजिए कि बीस प्लस आपका तीस में से है, ये मेरी गारंटी है। लेकिन उसके लिए आपको चैनल से जुड़ना पड़ेगा, रोजाना वीडियो शाम सात बजे डाला जाता है, उसको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो उपहार के कारण क्या है? क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों C is the right answer. एक और दो दोनों का संयोजन यानी अनुवांशिक मेकअप और पर्यावरणीय प्रेरणा दोनों ही उपहार के कारण हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पंद्रह इस वीडियो का मैराथन क्लास के आखिरी क्वेश्चन, और आइए देखते हैं ये क्वेश्चन हमारा क्या पूछ रहा है। तो हमारा क्वेश्चन आज का मित्रों पूछ रहा है, चलिए मित्रों देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह हमारा क्या पूछ रहा है। देखिएगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह हमारा पूछ रहा है, बच्चों में सोचने और सीखने के लिए अनुकूलित वातावरण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपयुक्त है? बच्चों में सोचने और सीखने के लिए, यानी बच्चों में सोच और सीखने के लिए जो विकास विकसित करना है उसके लिए सबसे अनुकूलित वातावरण इन चारों में से क्या है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है, जिससे बच्चों का सोच और सीखने का विकास जो है बेहतर कर सके। तो इन चारों में से कौन सा वातावरण सबसे अनुकूलित है? ए, लंबे समय तक निष्क्रिय सुनना, ठीक है। बी, होम असाइनमेंट अक्सर दिए जाते हैं। सी, शिक्षार्थियों द्वारा किए गए व्यक्तिगत कार्य, या डी, छात्रों को कुछ निर्णय लेने की अनुमति देने देना कि क्या सीखता सीखना है और कैसे सीखना है। यानी बच्चों के सोचने और सीखने की क्षमता विकसित करने के लिए सबसे इन चारों में से अनुकूलित वातावरण इनमें से सबसे उपयुक्त सबसे अच्छा कौन है, ये पूछ रहा है।
तो मित्रों, इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है, बैक टू बैक पंद्रह क्वेश्चन मैराथन क्लास भाग नौ आज चल रहा है और ऐसे ही आपका मैराथन क्लास चलता रहेगा। और एक जनवरी से मित्रों, एक जनवरी से आपको ईवीएस के भी क्वेश्चन मिलेंगे, यानी ईवीएस मतलब इन्वायरमेंट के जो क्वेश्चन प्राइमरी में आते हैं CTET के, वो भी आपको मिलेंगे। तैयारी बन चुकी है, बस एक तारीख से आपको वीडियो मिलना शुरू हो जाएगा। तो उसके लिए शाम शाम सात बजे ये वीडियो और वो आपको मिलेगा सुबह दस बजे, सुबह दस बजे रोजाना आपको मिल जाएगा, ठीक है। उसके अलावा कमेंट्स करिएगा और भी किसी चीज़ की आपको सेट में ज़रूरत हो तो मैं उसकी भी करने की कोशिश करूंगा, लेकिन इसके लिए आपको जो है तैयार रहना पड़ेगा। जुड़ जाइए चैनल से, कमेंट्स करिए ताकि मैं जानूं कि आपको क्या ज़रूरत है, ठीक है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर क्या हो जाएगा कि बच्चों में सोचने और सीखने की क्षमता का विकास करना है तो उसके लिए सबसे अच्छा वातावरण कौन सा है इन चारों में से। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा डी, छात्रों को कुछ निर्णय लेने की अनुमति देने की कि क्या सीखना है और कैसे सीखना है। यानी छात्रों को कुछ निर्णय लेने की अनुमति दे दीजिए कि उसको क्या सीखना है और कैसे सीखना है, ठीक है। तो मित्रों, कैसा लगा आज का हमारा बाल विकास मनोविज्ञान मैराथन क्लास भाग नौ के बैक टू बैक पंद्रह क्वेश्चन CTET को देखते हुए कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल से जुड़ जाइए, लाइक करिए, शेयर करिए और अपने दोस्तों में भी शेयर करिए, ठीक है मित्रों। तो मित्रों आज के लिए दीजिए इजाजत, कल फिर मिलेंगे शाम सात बजे एक और नए वीडियो मैराथन क्लास के साथ लेकर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के पंद्रह क्वेश्चन बाल विकास मनोविज्ञान के। तब तक के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार मित्रों।